अभी मेरे साथ गुड़िया बैठी, इसको PCOD थी, इसको माइक देना भाई। डॉक्टर्स ने बोल दिया था हमारे पास में PCOD माने पॉलीसिस्टिक ओवरी, शॉर्ट में नाम है PCOD, polycystic ovary, polycystic kidney, पूरे शरीर में लाइपोमा, पूरे शरीर में गांठें हो जाएं तो एलोपैथी वाले क्या कहते हैं, हमारे पास में सिवाय सर्जरी के, सर्जरी करके हम निकाल देंगे, फिर बॉडी की टेंडेंसी वैसी दोबारा बनाएंगे। कब हुआ था, कब पता लगा था बेटा PCOD का?
ओम बाबा जी, मैं साधना हूँ, मैं महाराष्ट्र से आई हूँ। मेरे को जब से पीरियड स्टार हो, स्टार्ट हो गए तब से रेगुलर कभी नहीं आते थे, कभी नहीं, हाँ कभी नहीं आते थे।
कभी नहीं आए।
तो मेरे शादी होने के बाद मेरे को पता चला कि मेरे को PCOD है, तो डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने बोला कि आप, अ, लेप्रोस्कोपी करो। मैंने लेप्रोस्कोपी की है स्वामी जी, और बाद वो बोले कि बाद में आपको हो जाएगा बच्चा। वो चार साल हो गए, अभी तक बच्चा ही नहीं हुआ। मैं, अ, मेडिसिन लेती रही, लेती रही, मेरी हालत इतनी ख़राब हो गई थी स्वामी जी, मैं बता नहीं सकती। मैं बहुत मोटी मोटी हो गई थी। तो मैंने नहीं क्या फिफ्टी, फिफ्टी नाइन हुआ था, अभी फिफ्टी थ्री, अ, फोर्टी नाइन है।
कितना वजन हो गया? फोर्टी नाइन, फिफ्टी नाइन, दस किलो वजन मोटा हो गया, हाइट छोटी, पूरी गोल मटोल, फुटबॉल भूगोल आ गया इसमें पूरा।
तो डॉक्टर ने बोला कि इलाज ही नहीं है, आप आईवीएफ करो। तो मैं रोज़ स्वामी जी का लाइव देखती हूँ, तो स्वामी जी चैलेंज करते हैं कि हंड्रेड परसेंट ठीक होती है PCOD की बीमारी, तो नॉर्मली है।
आईवीएफ
तो मैंने एक दिन मेरे हस्बैंड को बोला कि आप मेरे को स्वामी जी के पास ले चलो, तो वो बोले नहीं मैं नहीं लेता। मैं ज़बरदस्ती लेके आई हूँ हस्बैंड को। <laughs> और मेरे सास ससुर की बहुत प्रेरणा है, उसकी प्रेरणा की वजह से मैं यहाँ तक पहुँच गई हूँ। और यहाँ आने के बाद मैंने टेस्ट करवाया तो वो गांठ ही नहीं है। मैं फरवरी में मैं टेस्ट किया था तो बड़ी बड़ी गांठ थी मेरे ओवरी में।
PCOD खत्म।
वो
फरवरी में ही था, इसी साल दो हज़ार इक्कीस की बात कर रही है या, या दो हज़ार ग्यारह की?
हाँ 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 स्वामी जी, नहीं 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 नहीं, इक्कीस की साल बात कर रही हूँ।
इसी साल की। मैं मैंने इसलिए थोड़ा सा क्रॉस क्वेश्चनिंग कर लिया।
तब से मैंने रेगुलर YOGA किया, सुबह ढाई घंटा, शाम दो घंटा, तो घर से योग कर रही थी,
ये घर से ही कर रही थी कि मेरी बात मानी। मैंने कहा था कि भाई सुबह दो घंटा लगा दो, ज्यादा बड़ी बीमारी है तो शाम को भी लगा दो।
तो वो पूरी चली गई है। और हमारे सास ससुर ने क्या रोज गिलोय काढ़ा घर में खुद बना लेते हैं, खुद। एक साल हो गया है हमारे घर में रोज डेली गिलोय काढ़ा बनता है।
और
यानी हम एलोपैथी की एक ही मेडिसिन नहीं लेते, हम एलो आयुर्वेदिक ही लेते हैं।
एलोपैथी के एक भी मेडिसिन नहीं लेते। फिर ये तो
मेरे ससुर सेवेंटी ईयर के हैं, वो शीर्षासन भी कर लेते हैं, बीस साल हो गए, वो कभी भी हॉस्पिटल नहीं गए, खुद भी।
बीस साल से।
हाँ, इतना प्रॉब्लम था उसको, तो स्पॉन्डिलाइटिस का वो यहाँ लिक्विड डालना पड़ता था। डॉक्टर ने बोला कि आप जब तक मेडिसिन ले तब तक अच्छा रहेगा।
तो ये PCOD ठीक कर लिया।
अपना इनका पिताश्री
माता जी तो चल नहीं पा सकती थी मेरी सासू माँ, वो भी ठीक हो गई।
वो ठीक कर ली,
डायबिटीज़ भी उन्होंने ठीक किया है। वो एलोपैथी की गोड़ा मेडिसिन नहीं लेती है, सिर्फ, अ, मेडि, अ, या, मधुग्रिट, मधु, मधुनाशिनी लेती है। हमारे यहाँ मधुग्रिट नहीं मिलती स्वामी जी।
मिल जाएगी। हाँ? मधुनाशिनी, मधुग्रिट, उनका माने पूरा खानदान ठीक होके बैठा हुआ है
हाँ पूरा। और मैं क्या एक बात बोलना चाहती हूँ, मेरा भांजा है 8 ईयर का, वो शीर्षासन भी कर लेता है, मैं बैठती ना वो मेरे पास भी बैठता है, मैं जो जो कर लेती हूँ वो सब कर लेता है। वो <laughs> बहुत अच्छा है, वो नाम उसका सात्विक है, सात्विक नाम है।
सब साथ। अब देखो छोटे छोटे बच्चे भी कर रहे हैं, आठ सात आठ साल का बच्चा, अस्सी साल का बुजुर्ग, और सब निरोग हो रहे। तो भाई
हमारे घर में 95 ईयर की दादी माँ भी है।
और वो भी करती है।
<laughs> नहीं, मेरे ससुर ने क्या बहुत सेवा करती है इनकी, बहुत बहुत सेवा।
देखो 95, पूरा परिवार 100 साल जिएगा। ये मेडिकल साइंस वालों ने कहते हैं हमने तुम्हारी उम्र बढ़ा दी। उम्र इसलिए नहीं बढ़ाई कि तुम लंबे जियो, इसलिए, इसलिए बढ़ाई कि तुम गोली और दवा खाओ। अपने <laughs> कंज्यूमर बढ़ा रहे हैं, रोगी बढ़ा रहे हैं। हम वो रोगी बढ़ा रहे हैं और रोगी बना रहे हैं। हम आपको योगी बना रहे हैं, निरोगी बना रहे हैं, उपयोगी बना रहे हैं। अब इसको सब, सब लक्षण तो ठीक हो गए, सिम्टम्स सारे ठीक हो गए। उनकी है वो जो मॉडर्न मेडिकल साइंस है ना, एलोपैथी जिसको बोलते हैं, वो है सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट। क्या है बोलो? मैं सबको डॉक्टर बना दूँगा। और ये है सिस्टेमिक ट्रीटमेंट। बोलो क्या? कारण का निवारण कर दो। अरे बीज नहीं होगा तो पेड़ कहाँ से हो जाएगा? निर्बीज कर दो, बीज का जिस कारण से बीमारी हो रही है उसका निवारण कर दो। अभी इसको संतति सुधा दे दिए, जिसमें शिवलिंगी पुत्र जीवक और कौच बीज और शतावर। इसका हमने एनिमल ट्रायल भी कर लिया। पंद्रह दिन में जो है, मैंने आपको पहले भी बताया था, थोड़ा अभी भी बता देता हूं। पंद्रह दिन में ईएनयू कंपाउंड होता है, वो यूरिया का ही एनालॉग है, वो हमने उससे स्पर्म और ओवम दोनों खत्म कर दिए, मेल और फीमेल के। और उसके बाद जो है उसमें म्यूटेशन पैदा करके बहुत उनको पूरा नपुंसक कर दिया, पूरी तरह से उनको औलादें होनी बंद हो गई। बाद में मात्र पंद्रह दिन, ये जो आपको हम संतति सुधा देते हैं ना, ये पंद्रह दिन उनको दिया और उसके बाद में उनके थोक में बालक पैदा हो गए, मेल फीमेल दोनों ठीक हो गए।
पंद्रह दिन में। भाई उसमें पंद्रह दिन में रिजल्ट आ गया। थोड़ा उसका लाइफ साइकिल कम होता है जेब्रा फिश के अंदर, तुम्हारे अंदर दो महीने में आ जाएगा। अब दो महीने में इसको बालक हो जाएगा और एक साल के बाद में ये तीन या चार आएंगे, हो सकता है जुड़वा हो जाए। <laughs> तो यह एक साल के बाद में दो तो आएंगे नहीं, कम से कम तीन आएंगे। ये YOG SCIENCE है, इसमें बाबा का कोई रोल नहीं है। बस Swami Ramdev तो जो सत्य है उसको स्वर देने का काम करता है, बस इतनी सी बात है। जो अनुभूति है उसको अभिव्यक्ति देता हूं, अनुभूति को अभिव्यक्ति देता हूं। होता है, इसमें कौन सी बड़ी बात है। ये संतति सुधा लेडीज और जेंट्स दोनों के लिए समान रूप से। और नारी सुधा, ये नारी सुधा भी बेटा ले लेना। अब पीरियड कैसे हैं तेरे वो तो बताया ही नहीं।
वो आ रहे थ्री मंथ से रेगुलर आ रहे थे, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है।
जो शुरू हुए थे तब से नहीं आ रहे थे, अब योग करने से पीरियड रेगुलर हो गए।
तब भी नहीं आए थे रेगुलर।
ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात।